नमस्कार, आप सुन रहे हैं kahani gold. आइए सुनते हैं malti joshi जी की लिखी कहानी, छोटे घर की बेटी। डिनर के बाद हम सब हॉल में बैठकर गपशप कर रहे थे कि तभी गेट खड़का। आदत के अनुसार मैं चौकन्नी हो गई तो सुनील ने कहा, कपिल होगा। दूसरे ही क्षण स्कूटर की आवाज़ से उसकी पुष्टि भी हो गई। अब मैं प्रकृतिस्थ होकर बैठ गई। जानती थी नेहा स्कूटर की आवाज़ पर कान दिए बैठी होगी। घंटी बजने की प्रतीक्षा नहीं करेगी, तुरंत दौड़ी चली आएगी और दरवाज़ा खोल देगी। फिर दोनों पैसेज में गुम हो जाएंगे। मुझे आए चार दिन हो चले हैं। कपिल की शक्ल बस सुबह एक बार दिखाई देती है, जब वह दुकान जाने से पहले माँ के कमरे में झांक कर कहता है, माँ निकल रहा हूँ। आजकल मैं यहाँ हूँ तो मुझसे भी टाटा कर लेता है, इसलिए बड़ा आश्चर्य हुआ जब देखा कि वह हॉल के दरवाजे पर खड़ा हुआ है। सबकी नज़रें उस ओर घूम गईं। वह झिझकता सा भीतर चला आया और बोला, आप सब यहाँ हैं तो एक बात कहनी थी। बोलो, बड़े भैया ने अपने खास अंदाज में कहा। दुकान के ऊपर वाले फ्लैट में गोयल साहब रहते हैं। पता है, सुनील बोला। वे घर छोड़ रहे हैं, उसने हकलाते हुए कहा। तो? दोनों भाइयों ने जैसे एक साथ तोप दाग दी। मुझे बड़ा बुरा लगा। हम सब आराम से बैठे हुए थे। वह बेचारा कटघरे में जैसे आरोपी की तरह खड़ा था और नर्वस हुआ जा रहा था। मैंने कहा, कपिल यहाँ आओ, मेरे पास बैठो। वह संकोच में भरकर मेरे पास आया। मैंने माँ को जरा सरकने के लिए कहा और उसे अपने पास बैठा लिया। अब आराम से बैठो और इत्मीनान से बताओ जो कहना है। मेरे आश्वासक स्पर्श से या कि स्वर से उसे थोड़ी हिम्मत बंधी। इस बार उसने अत्यंत सधी हुई आवाज में कहा, गोयल साहब घर छोड़ रहे हैं। वो तुम बता चुके हो, बड़े भैया बोले। मैं उस घर में शिफ्ट हो रहा हूँ। होना चाहता हूँ वगैरह कुछ नहीं, डायरेक्ट हो रहा हूँ। वेरी स्मार्ट, सुनील ने व्यंग किया। ये इसका दिमाग नहीं है, छोटी भाभी ने कान भरे होंगे। भाभी, मैं कुछ कहने को हुई तो कपिल ने मुझे रोक दिया। दीदी भाभी ठीक कह रही हैं, ये मेरा दिमाग नहीं है, मेरे पास तो दिमाग ही नहीं है, सब जानते हैं। सब लोग स्तब्ध रह गए। कपिल इतनी बड़ी बात कह जाएगा किसी ने कल्पना नहीं की होगी। वह एक सांस में उतनी बड़ी बात बोल गया, यही आश्चर्य था। फिर जो कुछ उसने कहा वह तो अचंभित कर देने वाला था। मुझे आशंका हुई कहीं दोनों भाई फिर कुछ कठोर शब्द न कह दें, इसलिए मैंने कहा, जाओ बेटा अब खाना खा लो, नेहा प्रतीक्षा कर रही है। वह उठ खड़ा हुआ, बोला, आप सब लोग यहाँ एक साथ मिल गए, इसलिए सोचा कि सबको एक साथ ही बता दूं। और वह भीतर चला गया। इस बात की प्रतिक्रिया तो होनी ही थी और हुई। सबसे पहली प्रतिक्रिया माँ ने दर्ज की, बोली, छोटी के भी पर निकल आए हैं। मैंने सोचा था गरीब घर की लड़की है, चुपचाप पड़ी रहेगी।
क्यों माँ, गरीब घर की लड़कियों का क्या दिल नहीं होता, दिमाग नहीं होता? इसका दिमाग तुम्हारे बाबूजी ने खराब किया हुआ है। अच्छी भली बारहवीं पास थी, ट्यूशन लगवाकर उसे बीए करवा दिया। बने रहते तो बीएड भी करवा देते। तो अच्छा होता ना, मैंने कहा। बाबूजी दूर की सोचने वाले व्यक्ति थे, जानते थे आजकल एक ही कमाई से गुजारा नहीं होता। बीएड हो जाती तो कहीं भी टीचर बन जाती। और बच्चे को कौन संभालता? विभा ने मुंह बिचका कर कहा। परिवार बढ़ाने से पहले आदमी को सौ बार अपनी औकात के बारे में सोचना चाहिए। सुनील ने पत्नी की बात को आगे बढ़ाया। इतने बड़े घर में एक बच्चा नहीं पल सकता, मैंने पलटवार किया। तुम्हें इतना दर्द क्यों हो रहा है? सुनील ने कहा। वे ही खोजबीन कर अपने भाई के लिए यह हीरा लाई है ना? बड़ी भाभी ने ताना कसा। हाँ, मैं ही लाई हूँ, माँ के कहने पर लाई हूँ और इस आश्वासन के साथ लाई हूँ कि यहाँ उसे कोई दुख नहीं होगा। तो क्या तकलीफ है उसे, क्या दुख है? भाभी बोली। कुछ तो होगा तभी तो यह महल छोड़कर उस दड़बे में जाना चाहती है। छोटे लोगों की सोच भी छोटी होती है, विभा बोली। विभा, सुख की संकल्पना सबकी एक सी नहीं होती। बड़े भैया एकदम उठकर खड़े हो गए। It is time to say good night, good night everybody. और मजलिस बर्खास्त हो गई। कमरे में जाते ही मैंने माँ से कहा, माँ बाबूजी को गए मुश्किल से पाँच महीने हुए हैं, तुम्हारी बहुओं की जबानें बड़ी लंबी निकल आई हैं, तुम कुछ कहती क्यों नहीं? अरे कुछ भी कहने जाती हूँ तो सुशील और सुनील मुझ पर चढ़ बैठते हैं कि उसकी शादी करवाने की क्या ज़रूरत थी, परिवार संभालने की अक्ल भी है उसमें। तुम भी तो उनमें शामिल हो जाती हो, छोटी को क्यों कोस रही थी? देख, वो दुकान और फ्लैट तेरे बाबूजी ने कपिल के नाम कर दिए थे। फ्लैट का किराया उसके ही खाते में जाता था ताकि उसका हाथ खर्च चलता रहे। अब जब वह खुद वहीं रहने जाएगा तो किराए का नुकसान होगा ना, कैसे गुजारा होगा? कोरी ममता से क्या होता है बेटा? ममता से हिम्मत मिलती है, हौसला मिलता है। इस घर में एक तो कोई हो, संकट के समय वे जिसकी शरण में जा सके, और माँ से बड़ा संबल कौन दे सकता है? यह कहकर मैंने बत्ती बुझा दी, पर मुझे मालूम है इसके बाद माँ बड़ी देर तक करवटें बदलती रही होंगी। मैं यही चाहती थी। दूसरे दिन खाना खाने के बाद मैं नेहा के कमरे में गई। वह किंशुक को सुला रही थी। मैंने कहा, सो तो नहीं रही तुम? मैं दिन में कहाँ सोती हूँ दीदी, बस इसे सुला रही थी। किंशुक ने अपनी उन्नीदी आंखें खोलकर एक बार मेरी ओर देखा और फिर आंखें मूंद ली।
हमारी बात करने से यह डिस्टर्ब तो नहीं होगा ना? अरे नहीं दीदी, कैसी बात करती हैं, आइए आप पहले आराम से बैठिए तो सही। मैं पलंग पर आराम से बैठ गई और पूछा, तुमने एकाएक शिफ्ट होने का निर्णय क्यों ले लिया? एकाएक तो नहीं दीदी, बहुत दिनों से सोच रहे थे। मैं तो यहाँ घर में आराम से बैठी रहती हूँ, पर इन्हें बहुत परेशानी होती है। सुबह के गए रात को लौटते हैं। बच्चा बेचारा बाप के लिए तरस कर रह जाता है। खाने की भी समस्या है। सुबह नाश्ता करके जाते हैं, दोपहर में वहीं कुछ मंगाकर खा लेते हैं। घर से बनाकर देती हूँ तो सर्दियों में ठंडा हो जाता है, गर्मियों में खराब हो जाता है। वहाँ रहेंगे तो दो वक्त का खाना तो ढंग से खा सकेंगे। आखिर आदमी कमाता किस लिए है? भाग्य से ये फ्लैट खाली हो रहा था तो मैंने सोचा इस मौके को गंवाना नहीं चाहिए। पर इतने बड़े घर में रहने के बाद उतने छोटे से घर में गुजारा कर लोगी? वह हंसी, उसे हंसी भी कैसे कहूँ, बोली, दीदी यहाँ भी हमारी पहुंच कमरे से किचन तक ही तो है, हॉल में तो हमारा दखल ही नहीं है। पता नहीं कल कितने दिनों बाद वे ड्राइंग रूम में गए थे। मेरे बेटे का तो वहाँ जाना ही वर्जित है, उठा पटक करता है ना इसलिए। लोग तो तरसते हैं कि कोई नन्हे हाथों वाला आए और उनके घर को बिखेर दे। बच्चों बच्चों में फ़र्क होता है दीदी। सुमित अमित ने भी इस घर में खूब धूम मचाई होगी, सोनल मीनल ने भी चीज़ें इधर उधर बिखराई होंगी, पर मेरे बच्चे के लिए यह क्षम्य नहीं है। हम लोगों के लिए छोटा सा घर ही ठीक है दीदी। कैसी बात करती हो? ठीक कह रही हूँ दीदी, हम लोगों को हमारी औकात बार बार याद दिलाई जाती है। रिश्तों में शादियाँ होती हैं, मैं नहीं जाती क्योंकि ये दुकान पर होते हैं, सोसाइटी में फंक्शन होते हैं, मैं कहीं नहीं जाती। कारण वही, घर में डिनर्स होते हैं, किटी पार्टियां होती हैं, लेकिन हमारा परिचय तक नहीं करवाया जाता। पहले मैं भाभी लोगों की किटी पार्टियों के लिए दिन भर लगकर कुछ कुछ बनाती थी, सब तारीफ भी करते थे, पर मुझे पार्टी में शामिल होने के लिए नहीं कहा जाता था, इसलिए मैंने हाथ खींच लिया। बेकार मन खराब करने से क्या फ़ायदा। एक और बात है दीदी, घर के नौकर चाकर भी जानते हैं कि किसको कितनी इज्जत देनी है, वे भी अपमान करने का मौका नहीं छोड़ते। मैं चुप बनी रही, क्या बोलती। नेहा ही कुछ देर बाद बोली, आप यह मत समझिए कि मैं लगाई बुझाई कर रही हूँ। आपने इतना प्यार जताया है इसलिए कहने का मन हो रहा है। बोलो, निश्चिंत होकर बोलो, बात मुझ तक ही रहेगी। किंशु की पहली राखी मैं सोनल मीनल के लिए सुंदर ड्रेसेस लाई थी। हैसियत से कुछ ज़्यादा ही खर्च कर दिया था मैंने। सुमित अमित के लिए हॉस्टल में डाक से राखी भेजी गई थी, पर घर में बैठे किंशु की किसी को याद ही नहीं आई। शाम को मैंने ही भाभी जी से कहा, किंशु की दीदी लोग उसे राखी कब बांधेंगी? आठ बजे तो वह सो जाता है। भाभी जी जैसे नींद से जागी। ड्राइवर को भेजकर उन्होंने मिठाई, नारियल और राखियाँ मंगवाई। हमारे यहाँ तो पहली राखी चांदी की बांधी जाती है।
पर मैंने इसी पर संतोष कर लिया। जब मैंने दोनों को ड्रेसेस दिए तो भाभी जी उन्हें उलट पलट कर देखने लगी। मैं समझ गई कि वे क्या देख रही हैं। मैंने कहा, भाभी जी प्राइस टैग के साथ गिफ्ट देना ठीक नहीं लगता, इसलिए मैंने निकाल लिए थे, पर आपको अगर एक्सचेंज करना हो तो कैश मेमो मैंने संभाल कर रखा है। भाभी जी कटकर रह गई। दूसरे दिन किंशुक के लिए एक ड्रेस लाकर दे दी। उस समय बाबूजी जीवित थे तो यह हाल था, अब तो सुनकर मैं तो स्तब्ध ही रह गई। इस निरीह लड़की पर दया सी आने लगी थी। आपको मैं बोर तो नहीं कर रही ना दीदी? अरे नहीं, हाँ यह सब सुनकर आश्चर्य जरूर हो रहा है। एक आखिरी प्रसंग सुनिए। आपको पता होगा कि सोनल की शादी तय हो गई है, पर अभी साल भर तो नहीं कर सकते ना। हाँ, लेकिन यह घर देखने के लिए और बाकी बातें तय करने के लिए वे लोग पिछले महीने यहाँ आए थे। सुबह बड़े भाई साहब ने छोटे भाई साहब से कहा, आज सीएल ले लो, वे लोग आ रहे हैं, सारी बात तय करनी है। पर इनसे नहीं कहा कि आज दुकान पर मत जाओ या कि आज दोपहर खाना खाने घर आ जाओ। अच्छा, मैं तो घर पर थी, मुझे भी उनसे मिलवाया नहीं गया। वे लोग सुबह की फ्लाइट से आए थे, सुबह का नाश्ता, दोपहर का भोजन और शाम की चाय पीकर गए थे। माँ जी की आज्ञा से मैं पूरा दिन किचन में खट रही थी। शाम को वे पूरा घर देखने के लिए माँ जी के साथ भीतर आए। मैं किंशुक को लेकर आंगन में बैठी थी। वे आई तो मैंने झुककर प्रणाम किया। माँ जी ने बताया, ये छोटी बहू है। छोटी बहू तो बाहर मिलवाया था, वे कौन है? वो मझली है। तो आपके तीन बेटे हैं, हमें तो पता ही नहीं था। उस दिन मेरे आत्मसम्मान को गहरी चोट लगी थी। सोच लिया अब यहाँ नहीं रहना है, फ्लैट तो भाग्य से खाली हो गया है। मैंने तय कर लिया था, दुकान के पीछे एक कमरा, छोटी सी रसोई और टॉयलेट है, मैं उसी में गुजारा कर लूँगी, पर अब यहाँ नहीं रहूँगी। कल को मेरा बेटा बड़ा होगा तो सौ प्रश्न पूछेगा, माँ बाहर वालों से क्यों नहीं मिलती? सब लोग कार में जाते हैं, पापा स्कूटर पर क्यों जाते हैं? मुझसे दीदी लोग बात क्यों नहीं करती? बड़ी मम्मी छोटी मम्मी मुझे प्यार क्यों नहीं करती? मैं क्या जवाब दूंगी? सोच सोच कर वह लड़का भी हीन बोध से ग्रस्त हो जाएगा, अपने पापा की तरह आत्मविश्वास खो बैठेगा। मैं यह नहीं होने दूंगी। एक बात और दीदी, हम लोग वहाँ रहेंगे तो इन्हें लगेगा यह मेरा घर है, यह मेरा परिवार है, यह मेरी जिम्मेदारी है। इससे इनका आत्मविश्वास बढ़ेगा। बहुत अच्छी सोच है नेहा तुम्हारी, सचमुच बड़ा अच्छा लगा यह सब सुनकर। बस आप आशीर्वाद दीजिए कि सब शुभ शुभ हो। रात को मैंने माँ से कहा, माँ उन दोनों का यहाँ दम घुट रहा है, अगर वे अलग रहना चाहते हैं तो जाने दो, रोको मत। मैं रोकने वाली कौन होती हूँ, माँ ने कहा। पर वहाँ पकाएगी खाएगी काहे में, यह भी सोचा है। माँ बाप ने गिनती के पांच बर्तन दिए हैं, उन लोगों की उतनी ही हैसियत थी। पर यह बताओ तुम्हारी गृहस्थी किस दिन काम में आएगी? उस पर इस बहू का भी तो हक है। मेरी कौन सी गृहस्थी?
वो ड्रम भरकर बर्तन रखे हैं, वे किस दिन काम आएंगे? तुम्हारी ये फैशनेबल बहुएं तो उन्हें छुएंगी नहीं, तुम्हारे बाद जिस तिस को उठाकर दे देंगी। इससे अच्छा है तुम अपने हाथ से ही छोटी को दे दो, जिंदगी भर तुम्हारे गुण गाएगी। तुम्हारी दो परातों और चार पतीलों से तो उसका पूरा घर सज जाएगा। पीतल क्या भाव चल रहा है जानती हो? फिर यही तय हुआ। सुबह मैंने बड़े भैया से कहा, भैया दोपहर में ज़रा गाड़ी भेज देना, मुझे शॉपिंग करनी है थोड़ी। जानती थी भैया मुझे मना नहीं करेंगे। नेहा बोली, चलिए आपकी बदौलत हम भी गाड़ी में बैठ लेंगे, नहीं तो हम लोग पिक्चर भी स्कूटर से जाते हैं। क्या घर में दो दो गाड़ियों के होते हुए स्कूटर पर क्यों? कपिल तो गाड़ी चला लेता है ना। एक बार किसी शादी में जाने के लिए छोटे भैया जी से गाड़ी मांगी थी। उन्होंने इतनी नसीहतें, इतनी हिदायतें दी थीं कि मन खराब हो गया। तब से कान पकड़ लिए। छुटकू को माँ को सौंप हम लोग निकल पड़े। सामान उठाने के लिए गणपत को साथ ले लिया। चलने से पहले नेहा ने जताया, दीदी गाड़ी में सिर्फ मौसम की बात करना, ये ड्राइवर भैया भाभी जी के जासूस हैं, एक एक बात पहुंचाते हैं। मेरा अंदाज बिल्कुल सही था। हम लोग माँ के आधे ही बर्तन ले गए थे, उसमें नेहा की पूरी रसोई सज गई। कुछ क्रॉकरी मैंने अपनी ओर से लेकर दी। उनकी गृहस्थी के लिए फ्रिज देने का मेरा इरादा था, जिसे मैंने फ़िलहाल सरप्राइज ही रखा। रात को बड़े भैया ने पूछा, तुम्हारी शॉपिंग ठीक से हो गई? हाँ भैया, खूब अच्छे से हो गई। रतन बता रहा था तुम लोग बर्तन बाजार गए थे। तो नेहा ठीक ही कह रही थी, रतन पक्का जासूस है। हाँ भैया, मैंने कहा। नेहा को किचन के लिए कुछ बर्तन खरीदने थे, इसलिए बर्तन बाजार गए थे। तो स्पॉन्सर किसने किया, तुमने? मैं क्या करूंगी, उसकी इतनी समर्थ सास जो बैठी है, मैंने तो बस एक ही सेट दिलवाया है। दोनों देवरानी जिठानी एक दूसरे को देखकर अर्थपूर्ण ढंग से मुस्कुरा दी। मैंने जानबूझकर उस कटाक्ष को अनदेखा कर दिया। उन लोगों की मुझे अब परवाह नहीं थी। जिस दिन मुझे निकलना था, कपिल ने काम पर जाने से पहले आकर मुझे प्रणाम किया और बोला, अब कब आओगी? तुम मुझे अभी से विदा क्यों कर रहे हो? मेरी ट्रेन तो शाम चार बजे की है। पर मैं तो उस समय घर नहीं रहूंगा ना। क्यों नहीं रहोगे? मुझे स्टेशन छोड़ने तुम ही चलोगे। मैंने बड़े भैया से कह दिया है, वे गाड़ी भेज देंगे। तुम दोपहर खाने के लिए घर आ जाना, मुझे ट्रेन में बिठाकर फिर दुकान चले जाना। ओके, उसने कहा और चला गया। दोपहर में ईमानदारी से घर आ गया। खाना खाने के बाद मैं तैयार हुई। भैया ने गाड़ी भेज दी थी। सबसे विधिवत विदाई लेकर मैं गाड़ी में बैठी। मुझे बिठाकर वह चलने लगा। तुम कहाँ चल दिए? स्कूटर ले लूँ, वहीं से दुकान निकल जाऊंगा। आपसे स्टेशन पर मिलता हूँ। फालतू बात मत करो, रतन तुम्हें दुकान पर छोड़ देगा। आज के दिन ऑटो से घर आ जाना। वह चुपचाप मेरे पास आकर बैठ गया। नेहा छुटकू को लेकर मुझे गाड़ी तक छोड़ने आई थी। हम लोग चलने लगे तो वह रोने लगा। छुटकू को रुलाकर जाते हुए बहुत बुरा लग रहा है, मैंने कहा।
मैं तो रोज यह पीड़ा झेलता हूँ, इसलिए शिफ्ट होने की सोच रहा हूँ। कपिल और भी कुछ कहता पर मैंने उसकी हथेली जरा जोर से दबा दी। चकित होकर वह मुझे देखने लगा। मैंने दार्शनिक अंदाज में कहा, बहुत अच्छा कर रहे हो, बच्चे को माँ और बाप दोनों की ज़रूरत होती है और अपने बच्चे को बढ़ते हुए देखने का अलग ही सुख है। तुम्हें याद है तुम्हारे जीजाजी साल भर के लिए यूके गए थे, लौट कर आए तो बहुत पछता रहे थे। ये अंशुमन एक साल में कितना बड़ा हो गया, मैं उसे इस तरह बढ़ते देख ही नहीं पाया। कितनी बड़ी चीज मिस कर गया मैं। स्टेशन पर उतरते हुए मैंने ड्राइवर को इनाम के तौर पर सौ का नोट थमाया और कहा, मुझे ट्रेन में बिठाकर भैया लौटेंगे, तुम पार्किंग में इंतज़ार करना। जी, उसने सलाम ठोकते हुए कहा। स्टेशन पर एक खाली बेंच मिल गई थी। बैठते हुए मैंने कहा, सॉरी मैंने तुम्हें बोलने नहीं दिया। मैंने सोचा पता नहीं तुम क्या क्या कह जाओगे। ये ड्राइवर भाभी का जासूस है, एक एक बात पहुंचा देता है। अच्छा किया, मैं कुछ भी कह जाता तो उसका ताप नेहा को झेलना पड़ता है। वैसे भी सारा अपमान, उपेक्षा, सारी टिप्पणियां वह सहती रहती है। मैं तो दिन भर बाहर रहता हूँ, मुझे बताती भी नहीं है, बस मैं चेहरा देखकर समझ जाता हूँ। वह सब शांति से झेल जाती है, पर उसके इस सौजन्य को उसकी मजबूरी लाचारी समझा जाता है। बहुत प्यारी लड़की है नेहा, उसका ध्यान रखना। उसी के लिए यह जतन कर रहा हूँ, बस माँ की चिंता है। बाबूजी के जाने के बाद इसी ने माँ को संभाला है। बाकी लोगों को पार्लर और किटी पार्टियों से फुर्सत नहीं है। तभी गाड़ी आने की सूचना प्रसारित हुई। उसने उठकर मेरे पैर छूते हुए कहा, अब कब आ रही हो? अब की बार आओगी तो मेरे घर पर रुकना। मेरे घर कहते हुए उसका चेहरा आत्मसम्मान और आत्मविश्वास से दमक रहा था। काश इस समय बाबूजी उसे देखते। आप सुन रहे थे मालती जोशी जी की लिखी कहानी छोटे घर की बेटी।